Hello everyone, welcome to my channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम बच्चों को जो punjabi के alphabets होते हैं वो कैसे लिखने सिखा सकते हैं। लाइक ऊड़ा एड़ा होता है ना वो, तो बच्चे को हम वो ईज़िली कैसे लिखने सिखा सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, देख लेते हैं कि बच्चों को हम कैसे सिखा सकते हैं। तो इसके लिए आप प्लेन पेपर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर हमारी जो होती है ना सिंगल लाइंस वाली नोटबुक, वो भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो बच्चों को जो टू लाइंस नोटबुक होती है उस पर लिखाते हैं, लेकिन उसकी पहले प्रैक्टिस के लिए आप ये यूज़ कर सकते हैं सिंगल लाइंस नोटबुक या फिर प्लेन पेपर। तो सिंगल लाइंस में क्या है, आपको थ्री लाइंस में इस तरह आप स्केच कलर से लाइंस लगा लीजिए। तो हम बच्चों को डॉट्स के थ्रू जो है वो अल्फ़ाबेट लिखने सिखाएंगे। लाइक पहले आप प्लेन पेपर पे देख लेते हैं। जैसे कि हमें उड़ा लिखना है तो यहाँ पे हम बच्चे को इस तरह डॉट लगा के देंगे। अब जो नेक्स्ट डॉट है इसके नीचे आएगा और नेक्स्ट जहाँ तक आप लगा सकते हैं इस तरह से, लाइक इस तरह से आगे। पहले बच्चे को थ्री बनाने के लिए बोलिए, यहाँ से भी डॉट लगा दीजिए आप इसके ऊपर यहाँ, और बच्चे के ऊपर क्या है हाफ सर्कल बनाना। इस तरह आप सिखा सकते हैं प्लेन पेपर पर, बट I think आपको नोटबुक पर ज़्यादा इजी होगा। इस तरह लाइंस लगा के दीजिए और बच्चे को जो है डॉट लगा के दीजिए इस तरह से। पहले हम लिखेंगे उड़ा, यहाँ पे डॉट लगेगा उड़ा के लिए, यहाँ पर, यहाँ पर। तो डॉट की हेल्प से बच्चे काफ़ी इजी और आसानी से सीखते हैं। लाइक पहले क्या है, बच्चे को थ्री बनाना है इस तरह से। अब उसके ऊपर इस तरह से लाइन लगाई और उसके ऊपर हाफ सर्कल, ये हो गया हमारा उड़ा। अब नेक्स्ट हमें लिखना है एड़ा। इसके लिए यहाँ पे दो डॉट, एक डॉट यहाँ पर, एक थोड़ा सा नीचे और एक यहाँ पर, एक सीधा इसके ऊपर, ठीक है, इस तरह से। ये हो गया हमारा एड़ा। अब हम लिखेंगे ईडी, यहाँ से यहाँ डॉट, इस तरह बच्चा लाइन लगाएगा। अब आगे क्या है, यहाँ तक डॉट लगाइए। अब नीचे बच्चे को सी बनाने के लिए बोलिए इस तरह से। अब यहाँ से सीधी लाइन, ये हो गया हमारा ईडी। तो नेक्स्ट हम लिखेंगे सस्सा। तो इसके लिए यहाँ पर डॉट, एक यहाँ पर डॉट आएगा, एक नीचे, एक थोड़ा सा ऊपर। पहले यहाँ पे लाइन लगाने के लिए बोलिए और आगे इस तरह से।
और ये हो गया हमारा सस्सा। अब नेक्स्ट लिखेंगे हम हा हा। यहाँ पर डॉट एक और एक डॉट यहाँ पर, इस तरह से हा हा। इस तरह थ्री लाइंस में ना बच्चे को लिखना बहुत इजी हो जाता है। तो पहले आप इस बड़े साइज़ में ही बच्चों की प्रैक्टिस करवाएं ताकि बच्चे इंटरेस्ट के साथ सीखें। नेक्स्ट लिखेंगे हम कक्का। यहाँ से अब बच्चे को इस तरह से यहाँ तक आना है, तो इस तरह ये देखिए कक्का। अब हम लिखेंगे ख, खखा। जब हम बच्चे को डॉट लगा कर देते हैं ना तो बच्चे को जो पॉइंट है वो पता चल जाता है कि मुझे जो लाइन है वो कहाँ तक लगाना है। इस तरह से खखा। अब है गग्गा। इसके लिए इस तरह से नीचे और इस तरफ भी गग्गा। नेक्स्ट हम लिखेंगे कग्गा। इस तरह ये थोड़ा सा ऊपर होता है, लाइंस के टच नहीं होता। इस तरह से यहाँ से यहाँ, फिर ऐसे और फिर ऐसे। ये उल्टा थ्री हो गया हमारा। इसमें आप बच्चों को इसके इंग्लिश अल्फ़ाबेट की जो हेल्प है उसके साथ भी सिखा सकते हैं। तो नेक्स्ट हम लिखेंगे इन्या, निन्या। तो ये होता है इस तरह से डॉट यहाँ पे लगा दीजिए, एक इस तरफ, इसके आगे नीचे यहाँ पर और फिर यहाँ पर। यहाँ पर क्या है, बच्चे को इस तरह से उल्टी सी बनानी है। तो आज हम इस वीडियो में इतने ही सीखेंगे alphabets. टू लाइंस हो गई है हमारी कंप्लीट। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे की टू लाइंस सीखने वाले हैं। तो होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching, bye.